हमारे साथ विक्रांत गुप्ता हमारे सहयोगी जुड़ गए हैं। विक्रांत, खिलाड़ी हारते नहीं, सिर्फ सीखते हैं और नीरज चोपड़ा ने वो कर दिखाया। मुझे याद है कि जब उन्होंने गोल्ड मेडल जीता था तो तारीफ करने वालों की कमी नहीं थी, लेकिन आलोचना करने वाले भी थे कि अब उनको कमर्शियल मिल गए हैं, वो एडवर्टीजमेंट करने लगे हैं, वो अब स्टार बन गए हैं, तो खेल से उनका ध्यान हट जाएगा। लेकिन ये सिल्वर जताता है, दर्शाता है कि मेहनत में कमी नहीं छोड़ी है नीरज ने।
सही बात है। और देखिए, ओलंपिक गोल्ड के बाद आप अगर world athletics चैंपियनशिप में सिल्वर लेकर आ रहे हैं तो ये मामूली बात नहीं है, क्योंकि आप अगर पूरा इतिहास उठाकर देखें जैवलिन थ्रो में कभी ऐसा नहीं हुआ कि Olympic gold medalist world athletics championship में भी गोल्ड मेडलिस्ट रहा हो, तो उस लिहाज से बड़ी कामयाबी है। I think आज शायद दिन बहुत ज्यादा अच्छा नहीं था। अगर आप ध्यान से देखें, एक उनकी थ्रो, सिर्फ एक थ्रो इतनी उसमें काबिलियत थी कि वो उसको सिल्वर मेडल मिल गया। लेकिन मुझे लगता है कि नीरज निराश होंगे, जिस तरह आप उनको जानते हैं। हालांकि वो बड़े बिंदास पर्सनैलिटी है। एक अच्छी बात उनमें यह है कि वो इतना दबाव नहीं लेते, लेकिन वो 100% 90 ब्रीच करना चाहते थे, वो 100% गोल्ड के लिए जाना चाहते थे। कोई भी एथलीट जो सिल्वर मेडल जीतेगा वो इतना खुश नहीं होगा, लेकिन हम लोगों के लिए मुझे लगता है बड़ी कामयाबी है, क्योंकि नीरज के पिछले साल के गोल्ड के बाद आप देखिए एथलेटिक्स में आप पीछे नहीं गए, आगे गए हैं। आज जैवलिन थ्रो में एक नहीं दो भारतीय खिलाड़ी थे। आप इस world athletics चैंपियनशिप में नीरज के अलावा अभी तक कोई मेडल नहीं जीते हैं, शायद जीतेंगे भी नहीं, लेकिन आपके एथलीट्स का परफॉर्मेंस बेहतर होता जा रहा है, तो उस लिहाज से मुझे लगता है बहुत बड़ी कामयाबी। अब इसके बाद अचानक से बर्मिंघम जाएंगे ये लोग, कॉमनवेल्थ गेम्स के लिए जाएंगे, और मुझे लगता नहीं कि वहां पर कोई भी समस्या इनको आएगी।
बर्मिंघम में आपको लगता है कि गोल्ड पका, लेकिन एथलेटिक्स में नीरज चोपड़ा का भारत के लिए योगदान आपके हिसाब से भारत को कहां ले गए इस वक्त एथलेटिक्स में नीरज?
नीरज है बिल्कुल ऊपर, right at the top, right at the top, क्योंकि हॉकी का मुल्क था, उसके बाद क्रिकेट आई इस मुल्क में, रेसलर्स ने मेडल बड़े जीते हैं, शूटर्स ने अच्छा किया, बॉक्सर्स ने अच्छा किया, लेकिन एथलेटिक्स में एक सपना था, सिर्फ एक सपना हुआ करता था। श्रीमन जी हैं आपके साथ, या मिल्खा जी थे, या पीटी उषा थी, ये एक सपना ही हुआ करता था। एक एथलीट जाकर आपका ओलंपिक में गोल्ड मेडल लेकर आ जाता है। उसके बाद देखिए आप छोटे छोटे अकेडमी जाइए, आप एथलेटिक्स ट्रैक्स में जाइए, हर कोई जो है वो एथलेटिक्स में अपना करियर बनाना चाहता है। पहले एथलेटिक्स में कोई जाता नहीं था, तो ये एक शुरुआत होती है। आपको एक नीरज चोपड़ा मिले हैं, उसके बाद कोई और आएगा, फिर कोई और आएगा, लेकिन नीरज का भी अभी मुझे लगता है कि बेस्ट आना बाकी है। राजीव, मैं ये नहीं कि इसको आप आलोचना के तौर पर लें, लेकिन जब अभिनव गोल्ड जीते थे 2008 बीजिंग ओलंपिक्स में, तो उनको पूछा गया था what next, तो उन्होंने कहा मुझे पता नहीं क्योंकि मैं गोल्ड तो जीत गया हूँ। नीरज चोपड़ा ने जब गोल्ड जीता था उनसे पूछा गया था what next, तो उन्होंने कहा था कि मैं बस भाला फेंकता रहूंगा। तो ये फर्क है और मुझे लगता है कि उनका best is yet to come.
आपको लगता है कि 90 का जो मार्क है उसको क्रॉस करने के लिए अभी कितनी मेहनत करनी होगी और क्या अलग करना होगा नीरज को, सिर्फ शारीरिक शक्ति के अलावा और क्या?
नहीं, आप 90 के तो बहुत पास ऑलरेडी आपने फेंका है, क्वालिफाइंग में भी आपने फेंका है, ऐसा नहीं है। वो ये एक साइकोलॉजिकल बस बैरियर है। और चूंकि देखिए world athletics चैंपियनशिप ना एक अलग तरह का दबाव लेकर आता है। आप कभी कभी ऐसा होता है कि इतनी बड़ी स्टेज पर अपना बेस्ट नहीं दे पाते। और मुझे भी लगता है कि हालांकि ये 90 के पास पहुंच गए हैं, I won't be surprise कि ये 90 को कॉमनवेल्थ गेम्स जो अगले हफ्ते से स्टार्ट हो रही हैं वहां पर तोड़ दे। मुझे पूरी उम्मीद है कि 90 वहां पर वो ब्रीच करेंगे।
लेकिन पीटर्स के साथ जब जब उनका मुकाबला हुआ है, कई मौकों पर तो उन्होंने मात दी है, लेकिन कई मौकों पर नीरज को उन्होंने पटकनी दी है। चाहे वो हमने स्टॉकहोम डायमंड लीग में हो, वहां पर भी इनकी भिड़ंत हुई थी, वहां पर भी सेकंड पर रहे थे नीरज। तो पीटर्स के साथ जहां जहां मुकाबला हुआ है वहां पर नीरज थोड़ा सा पीछे रह जाते हैं।
टॉप दो एथलीट्स हैं, वेबर को भी आप इस पर जोड़ें, उन्होंने भी इससे पहले बड़ा अच्छा परफॉर्म किया, लेकिन ये राइवलरी चलती रहेगी। अब उन्होंने 93 फेंका हुआ है, तो उस लिहाज से मुझे लगता है कि आप देखेंगे नीरज भी बहुत जल्दी 90 के बाद होपफुली जो वर्ल्ड रिकॉर्ड्स होंगे उसकी तरफ जाएंगे। लेकिन राइवलरी तो अच्छी है ना, राइवलरी में कोई बुराई नहीं है। आप एक बार गोल्ड जीतते हो, एक बार आप सिल्वर, आप बुरे एथलीट नहीं है। आप अगर आज हारे हैं या आपका गोल्ड नहीं आ पाया तो वो उस एथलीट के पास गया है जिसने डिजर्व किया है आपसे ज्यादा।
बिल्कुल सही बात है, लेकिन कितना विक्रांत, कितना मुश्किल या कितना आसान होता है किसी के लिए भी नीरज चोपड़ा हो जाना?
देखिए, पिछले साल तो लगता था कि आसान है, लेकिन दूसरा साल ही आपके लिए मुश्किल लेकर आता है। मतलब एक ऐसी कंट्री से आना जिसका एथलेटिक्स का उतना बड़ा बैकग्राउंड नहीं है, हमारी इतना इतिहास एथलेटिक्स में या इतनी लेगेसी नहीं है, वहां से जाकर आप ओलंपिक्स में ना सिर्फ एक पदक जीतते हैं बल्कि गोल्ड मेडल ले आते हैं। और मुझे तो अभी भी वो तस्वीरें याद है जब इन्होंने पहली अपनी थ्रो फेंकी थी और उसके बाद वो पीछे मुड़कर देखा नहीं उन्होंने कहा हो गया मेरा गोल्ड। तो ये कॉन्फिडेंस अलग है और I think he can be the pied piper of Indian sports. अभी तक हम क्रिकेट की तरफ देखते थे या बैडमिंटन प्लेयर्स हैं या कुछ एक रेसलर्स हैं इंडिविजुअल। I think मैंने जैसे कहा एथलेटिक्स को एक पूरे एथलेटिक्स को एक नया आयाम देने वाले शख्स यही हैं।
बिल्कुल विक्रांत, मैं लौट रहा हूं आपके पास, तो ये बड़ी खबर आपको देते हैं, सिल्वर मेडल अपने नाम कर लिया है नीरज चोपड़ा ने। ये बहुत बड़ा कारनामा है, बहुत बड़ा कारनामा है। इससे पहले सिर्फ अंजू बॉबी जॉर्ज वो भारत के लिए मेडल लाई थी world athletics चैंपियनशिप में, लेकिन अब नीरज ने कारनामा कर दिखाया है। विक्रांत हमारे साथ लगातार है। विक्रांत, पहले ब्रॉन्ज आया था लेकिन अब सिल्वर तक पहुंच गए और नेक्स्ट संभवतः गोल्ड होगा।
<laughs> ये अच्छी उम्मीद है और नीरज से ही उम्मीद हम करेंगे, क्योंकि इसके बाद अगली जो एथलेटिक्स चैंपियनशिप होंगी उसमें वो कितने फिट रहते हैं, कितने मोटिवेटेड रहते हैं, ये बहुत बड़ा सवाल हो जाता है। लेकिन मुझे लगता है कि नीरज ने एक नई फौज भी तैयार की है। हो सकता है हर कोई उनमें से नीरज चोपड़ा ना निकले, लेकिन आने वाला वक्त ऐसा होगा जहां पर आपके आज एक मेडल आया है, आपके और मेडल्स आएंगे, आप ज्यादा पीछे मत जाएं। राजीव, 1980 में भारत ने ओलंपिक्स में गोल्ड जीता हॉकी में, वो भी क्योंकि ज्यादा यूएस ब्लॉक की टीमें नहीं थी। उसके बाद 84 में भारत का एक भी मेडल नहीं था, 88 ओलंपिक्स में भारत का एक भी मेडल नहीं था, 92 ओलंपिक्स में भारत का एक भी मेडल नहीं था। अगला एक मेडल आया था 1996 में ओलंपिक्स का। 80 के बाद 96, 16 साल हमने एक जिस मुल्क ने एक ओलंपिक मेडल का इंतजार किया हो, उसके बाद अपने आप बढ़ता है ना। आपके जब बीजिंग में 3 आए और लंदन में 6 आए, आप समझ गए कि अब हम as a sporting country we have arrived, हम उस रास्ते पर चल पड़े हैं। आज आपको एक गोल्ड मेडल मिला, पिछले टोक्यो में आपके 7 मेडल आए, तो ये कुछ मामूली बात नहीं है। आने वाला वक्त रातों रात देखिए ओलंपिक या फिर world athletics चैंपियनशिप में मेडल नहीं जीते जाते। नीरज चोपड़ा भी एक फ्रीक नहीं है, इनके पीछे कहानी थी, इनके पीछे मेहनत थी। हाँ, वो लोगों को तब पता चली जब नीरज चोपड़ा गोल्ड जीत गए, लेकिन उससे पहले उनका जो स्ट्रगल चल रहा था शायद वो हम लोगों की गलती थी, मीडिया की गलती थी, वो आम लोगों तक नहीं पहुंच पाई। अब आज की तारीख में नीरज चोपड़ा जो करते हैं वो मीडिया के जरिए या आम लोगों के जरिए लोगों तक पहुंचता है। पर यही मैं कह रहा हूँ ना कि आप हरियाणा में जाएं, आप पंजाब में जाएं, आप दिल्ली में जाएं, छोटे छोटे सैटरडे संडे पार्क में जाएं, आप बच्चे भाग रहे होते हैं। आप यहीं से तो शुरुआत करते हैं।
बिल्कुल शुरुआत यहीं से होती है। विक्रांत, मेंटल प्रेशर की आप बात कर रहे थे कि इतने बड़े गेम में ऐसा होता है, लेकिन अगर मेंटल प्रेशर होता है तो वो ऐसा कमबैक नहीं करते। वो चौथे नंबर पर थे और वर्ल्ड रैंकिंग में भी वो चौथे नंबर पर हैं, लेकिन उन्होंने इस थर्ड और बीट किया, फिर उसके बाद वो सेकंड पर पहुंचे। अगर प्रेशर होता तो नहीं पहुंचते। क्या प्रेशर 90 क्रॉस करने का है?
देखिए, प्रेशर 90 क्रॉस करने का भी था, प्रेशर I think medal का भी था। और मुझे लगता है कि आज उन पे वो प्रेशर था, नहीं तो आपकी इतनी फाउल अटेम्प्ट्स होती नहीं है। आज मुझे लगता है थोड़ा सा प्रेशर था, लेकिन बड़ा एथलीट वही है ना जो उस दबाव को हटा दे, अपने आप को कंपार्टमेंटलाइज करा दे। आप मुझे बताइए, तेंदुलकर बैटिंग करने जाते थे या विराट कोहली बैटिंग करने जाते हैं, क्या उन पर प्रेशर नहीं होता है? वो तो कभी नहीं कहते कि हमारे पे प्रेशर नहीं है। आप बिना प्रेशर के परफॉर्म नहीं कर सकते, लेकिन उसको हैंडल कैसे करना है वो ही सेपरेट करता।